नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं के पावर और आज इस वीडियो में एक्सप्लेन करने जा रहे हैं दी ओरिजिनल का सीजन वन का एपिसोड नंबर 12। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक रिकैप हो जाए। लास्ट एपिसोड हमने देखा है जहां पर हार्वेस्ट हो चुका था चारों विचेस का कंप्लीट, और जिसमें डवीना की भी डेथ हो जाती है, बट हम देखते हैं उनमें से कोई भी रिजरेक्ट नहीं होती और हार्वेस्ट कंप्लीट नहीं हो पाता है। वहीं हम देखते हैं Marcel और सोफी सबसे ज्यादा दुखी होते हैं क्योंकि उसके लव्ड वंस मर चुके थे। वहीं पर हम देखते हैं कि Marcel को चुप कराने की कोशिश करता है क्लाउस, और उसी मोमेंट पर हम देखते हैं कि सेलेस्ट जो 200 साल पुरानी विच है वो वापस जिंदा हो चुकी है और वो एक तरह से इविल रूप में आ चुकी है यहाँ सब ओरिजिनल्स को मारने के लिए। तो अब शुरू करते हैं एपिसोड नंबर 12 राइट नाउ। अब हम पहला सीन देखते हैं जहां पर सबरीन, जिसके अंदर रियल में सेलेस्ट की एक तरह से आत्मा है, और वहां पर आ जाती है सेमेट्री में दो लोगों को जिंदा करने के बाद, और वो दोनों बोलने लगती है तो बिल्कुल वैसी है जिसे हम छोड़ के गए थे। और ये कहने को सेलेस्ट बोलती है हाँ मुझे पता है वैसी की वैसी है, और मैं अलग अलग बॉडीज के अंदर आके यहाँ पर चेक करती रहती हूँ यहाँ पर सब सही चल रहा है कि नहीं। और तभी हम देखते हैं वहां प्रे करने लगती है, और हम देखते हैं एक फ्लैशबैक का सीन, और उस सीन में हम देखते हैं कि सारा रिचुअल फ्रेंच क्वार्टर का जितने भी विचेस हैं वो रिचुअल के लिए एक तरह से जुड़ चुके हैं, कोई डांस कर रहा है, कोई प्रे कर रहा है, और वहां पर वो वेट कर रहे हैं Papa Tunde का। भाई टुंडा नाम मुझे भी बहुत अजीब लगा सुनने में पहली बार, बट रियल में उसका नाम Papa Tunde है। हम देखते हैं वहां पर फिर Papa Tunde आ जाता है एक बड़े से सांप को लेकर, और तभी हम देखते हैं बताने लगता है कि वो दूर से आया है, बट वो इस एक तरह से कम्युनिटी का हिस्सा बनना चाहता है, और वो भी एक तरह से एंसेस्ट्री मैजिक करता है और sacrificial magic भी करता है, और वो एक तरह से अपनी कम्युनिटी को बचाएगा पायरेट से, लुटोरो से, बीस्ट से और वैम्पायर से, और एक तरह से अपनी कम्युनिटी को बिल्ड करने में हेल्प करेगा। और उस सांप को जला के बोलता है कि मैं sacrificial magic भी करता हूं जिसके कारण मैं ज्यादा पावरफुल होकर अपने एनिमीज को खत्म कर देता हूं, और इसलिए आप मुझे अपना लीडर चुन लो। और ये एक तरह से ऑफर करता है क्वार्टर की विचेस को। फिर वहीं पर हम देखते हैं पुराने टाइम के अंदर Elijah एक तरह से बैठा हुआ था और डील करने लग रहा था अलग अलग लुटोरों से और थीफ से कि एक तरह से वो टाउन को रूल करते हैं और अपना काम जो भी करेंगे सारा प्रॉफिट जाना चाहिए ओरिजिनल वैम्पायर्स को ही। और अगर उनने एक तरह से अटैक करने की कोशिश की जो werewolves थे तो उन्हीं के लिए प्रॉब्लम होगी कि द ओरिजिनल vampire werewolf की बाइट से खत्म नहीं होंगे। और तभी हम देखते हैं वो सारे रूल्स बना रहे थे कि सारे पोर्ट को वो हैंडल करेंगे और ये सीक्रेट बात रहेगी उनके बीच कि दी ओरिजिनल फैमिली एक तरह से रूल करती है पूरे सिटी के ऊपर। और तभी हम देखते हैं वहां पर Papa Tunde आ जाता है, और Papa Tunde आने के बाद बोलता है कि विचेस को क्या फायदा होगा इन सब डील्स के अंदर, तुम ले रहे हो पायरेट्स ले रहे हैं, बट इस फैमिली का क्या, विचेस की फैमिली का क्या, क्वार्टर का क्या। और ये कहने के बाद हम देखते हैं, ये सुनने के बाद वहां पर क्लाउस खड़ा होकर हंसता है और बोलता है कि तुम तो बड़े बेवकूफ हो या कुछ ज्यादा ही समझदार हो जो हमारे बीच में आने की कोशिश करते हो। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि वो गिफ्ट ला के रख देता है और बोलता है ये तुम्हारे लिए गिफ्ट है और हम चाहते हैं कि फ्रेंच क्वार्टर के विचेस को भी उतना ही हक मिले जितना तुम्हें मिल रहा है। और यह कहने के बाद वहां से जाने लगते हैं और बोलते हैं फिर से अगली गैदरिंग पे मिलते हैं। और ये कह के वहां से चले जाते हैं। और क्लाउस और Elijah वो डिब्बा खोल के देखते हैं तो देखते हैं मेयर का सर कटा हुआ था और उसके अंदर गिफ्ट में दिया था उन्हें। और ये सुनने के बाद क्लाउस बोलता है, हमको लगता है नया मेयर ढूंढना पड़ेगा। और हम देखते हैं ये सोचने को तो Elijah एकदम डर जाता है कि इतने विचेस पावरफुल कैसे हो सकती हैं। अब फिर हम देखते हैं प्रेजेंट टाइम में, और हम देखते हैं सारे वैम्पायर वेट कर रहे थे क्लाउस के आने का, और वो पूछते हैं, Marcel तुम्हें पता है वो कब आने वाला है? Marcel बोलता है, मुझे उसके बारे में कुछ नहीं पता, वो तुम्हारा लीडर है, मैं नहीं, और बैठ जाता है। और तभी हम देखते हैं क्लाउस वहां से बाहर से आता है और वो एक तरह से मिस्टेक फोल होकर आया था। और आने के बाद हम देखते हैं वो टैरी को आजाद कर देता है और बोलते हैं, जो इसने गुनाह किया था मैं इसे माफ कर देता हूँ, अब ये आजाद है। और ये होने के बाद हम देखते हैं सब लोग खुश हो जाते हैं। और वहीं पर वो बोलता है कि अब विचेस पे हमारा कंट्रोल नहीं रहा, बट हार्वेस्ट फेल हो चुकी है, तो हम एक तरह से चेक करते रहेंगे वो करना क्या चाहते हैं अगला स्टेप। तो ऐसा करो डिएगो अपने वैम्पायर्स को लेके जाओ और चेक करो कर क्या रहे हैं, और बाकी टाउन के एरिया को चेक करते रहो और वहां पर क्या हो रहा है। और ये कहने के बाद तो Marcel से बोलता है, Marcel तुम भी इनके साथ जा सकते हो। और तभी Marcel बोलता है, नहीं मुझे कोई जरूरत नहीं है, मैं आज एक दिन अपने लिए रेस्ट ले रहा हूँ। ये कहने के बाद वहां से चला जाता है। और हम समझते हैं क्लाउस को उसका ऐसे अकेला जाना अच्छा नहीं लगा। अब फिर हम अगले सीन में देखते हैं Elijah सीधा जाके मिलता है Rebekah से, और Rebekah से बोलता है देखो एक तरह से क्लाउस सही हो रहा है, उसने टैरी को भी छोड़ दिया। और ये कहने को बोलती है वो एक तरह से मेरा आइडिया था और मैंने उसको हेल्प किया वहां से छुड़वाने में। और वो बोलती है कि क्लाउस कभी नहीं सुधरने वाला, और मुझे सबसे ज्यादा टेंशन इस बात की है पता करने के लिए कि इतना सारा मैजिक कहाँ गायब हो सकता है। जो हार्वेस्ट में था वो मैजिक किसी ने चुरा लिया है, वो शायद हमारा खिलाफ ना चले जाए, उससे पहले मुझे पता करना पड़ेगा, इसलिए मैंने टियारी को निकाला है, क्योंकि जो उसकी गर्लफ्रेंड थी वो एक विच थी, और अगर मुझे उसके बारे में पता चल जाएगा तो कवन के बारे में बहुत कुछ जानता होगा, तो कहीं ना कहीं हमको पता ही चल जाएगा कि वो पावर किसके पास है, और मैं उससे एक तरह से दोस्ती कर लूंगी जिसके पास है, अपना कोई रिलेशन कुछ तो निकाल लेंगे जिससे कि मैं उसको अपने साइड कर सकूं। और ये सब सुनने के बाद Elijah बोलता है तुम करना क्या चाहती हो? और तभी Rebekah बोलती है मैं मेरे भाई से दुखी हो चुकी हूँ बहुत ज्यादा, हर बार उसकी चलती है, वो हमको एक तरह से थ्रेट भी करता है, तो इस बार मैं ऐसा नहीं होने दूंगी, उससे बेटर है कि मेरे पास एक अच्छा डिफेंस पावर हो और मैं उससे दूर चली जाऊं। हर बार वो हमको डैगर कर देता पचास साठ साल के लिए, और हमको इतना गुस्सा आता है फिर भी हम कुछ नहीं कर पाते हैं। और ये कहने के बाद Elijah बोलता है तुम पागल तो नहीं हो गई हो, तुम अपने भाई के खिलाफ जाओगी जो बेटर होता जा रहा है, देखो वो एक तरह से बेटर हो रहा है डे बाय डे। और तभी Rebekah बोलती है वो फिर से पहले जैसा हो जाएगा, हर बार ऐसा ही होता है, तू उस पर बिलीव करता है वो तुझे धोखा देता है, और ऐसा हमेशा होता है, और मुझे इस पर बिलीव नहीं है। और तभी हम देखते हैं Elijah लास्ट टाइम वॉर्न करता है और कहता है कि इस बार मेरा भाई सही चल रहा है, Rebekah तेरे मुंह से पहली बात तो ये बात शोभा नहीं देती, नंबर टू अगर ऐसा चीज करना है तो करना भी मत, थिंग is अगर तू तेरे भाई को सपोर्ट नहीं कर सकती है तो उससे दुश्मनी मत बांध, तो उसको टांग मत अड़ा, ये बेटर कहता हूं मैं। और ये कहने के बाद वहां से Rebekah चली जाती है, जिससे उससे कोई फर्क ही नहीं पड़ता। फिर हम देखते हैं Rebekah सीधा टैरी से जाके मिलती है, और टैरी उसे बताता है कि मैं जब से बाहर आया हूं मैंने विचेस से पता किया है और बहुत सारे एरिया पे फाइंड करने के बाद ये लोकेशन पता चली है जहां पर अजीब सा मार्क है, और ये दिखाने लगता है। और ये देखने के बाद बोलती है टैरी तुम तो एक दिन बाहर निकले हो और अभी से मेरा काम करने लगे, कितनी अच्छी बात है। और वो मार्क देख के डर जाती है और Rebekah बोलती है मैं इस मार्क को जानती हूँ, बट जो भी ये कर रहा है बहुत बेकार चीज कर रहा है और किसी को शायद कॉपी कैट करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि जो रियल में ये करता था वो तो जा चुका है, और शायद यहाँ पर ये मार्क है क्यों, किसी ने मिटाया क्यों नहीं, मतलब वो हमको यह दिखाना चाहता है। और तभी हम देखते हैं सामने से Papa Tunde उसके सामने आ जाता है, और ये देखने के बाद Rebekah डरने लगती है और बोलती है तुम जिंदा कैसे हो सकते हो, और तब बोलता है माइकलसन मैं ज़िंदा हो चुका हूँ और अब देखो मैं क्या क्या करता हूँ। और ये सुनने के बाद Rebekah उसके गला दबाने की कोशिश करती है उसके पास जाकर, बट हम देखते हैं कि Papa Tunde उससे ज़्यादा पावरफुल था, उसको ज़मीन पे गिराने लगता है और ये देख के टेरी डर जाता है और वहाँ से भाग जाता है। और हम देखते हैं वो हड्डी का कोई पीस लेके उसके दिमाग पे कोई निशान बनाने लगता है सर के ऊपर। और हम देखते हैं Rebekah एक तरह से बिल्कुल डेसिकेट होने लगती है और Papa Tunde बहुत ज़्यादा पावरफुल था। वही हम देखते हैं अब क्लाउस सीधा जाने लगता है Marcel के पास और बोलते हैं, तू बच्चों की तरह क्यों रो रहा है? मानता हूँ तुम्हारी दोस्त मर चुकी है, बट हमारे किंगडम में हमको राज करना है इसके ऊपर, और तुम बच्चों की तरह रो रहे हो Marcel. और Marcel बोलते किंगडम तुम्हारा है, तुझे रूल करना था मुझे नहीं, और मेरी दोस्त मर चुकी है और ये कोई बड़ी बात नहीं है तुम्हारे लिए, बट मेरे लिए है। और तभी हम देखते हैं वहाँ पर आ जाता है डिएगो और बोलते हैं गड़बड़ हो चुकी है, तुम दोनों को मेरे साथ चलना होगा। और तभी हम देखते हैं वो दोनों उनको लेके जाते हैं जहाँ पर दो vampire की डेथ हो चुकी थी और बोलते हैं कल रात से ही गायब थे दोनों और पता नहीं क्या हुआ इनके साथ, इनको स्टेक भी नहीं लगाया और ये मर चुके हैं। और तभी हम देखते हैं वो बड़े से सर्कल वाले रिचुअल के अंदर थे वो दोनों और वो मर चुके थे। और ये देखने के बाद हम देखते हैं Marcel वहाँ से निकलने लगता है और तभी क्लाउस बोलता है कहाँ जा रहे हो तुम? और ये कहने में बोलता है उस चीज के पास मुझे भटकना भी नहीं है और किसी को ना पता हो तो बता दूँ ये बहुत खतरनाक है जो भी ये कर रहा है। बेटर कहूँ अपने कंपाउंड में चलो और अपने फ्रेंच क्वार्टर में रहो कुछ दिन के लिए जब तक ये कांड हो रहा है। और जो भी ये कर रहा है वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। और ये क्या वहाँ से चला जाता है और बाकी जितने भी vampire खड़े थे वो डर जाते हैं। तभी हम देखते हैं ये सुनने के बाद क्लाउस बोलता है जिसने भी ये किया है मैं उसको पकड़ के रहूँगा और उसको मार दूँगा और ये मेरा एक तरह से चैलेंज है। और तभी हम देखते हैं क्लाउस को गुस्सा आ रहा था। तभी हम देखते हैं उन दोनों लाशों को कंपाउंड में ला चुके थे और ये देखने के बाद Elijah बोलता है ये मार्क तो मुझे उनके सर पे है वो कभी नहीं देखना, और उन दिनों की याद दिला देता है। ओह, ऐसे करके वहाँ से जाने लगता है। और तभी हम देखते हैं उस मोमेंट पे क्लाउस बोलता है जिसने भी ये किया है उसको एक तरह से भुगतना पड़ेगा, डिएगो यहाँ आओ, तुम एक तरह से कंपाउंड में फैल जाओ और आज पता करो किसने किया है और उसका सर काट के यहाँ ले आओ। और ये कहने को डिएगो बोलते हैं शायद मुश्किल हो सकता है क्योंकि सब लोग डर चुके हैं भाई, आज तक कोई ऐसे विश नहीं हो जिसने vampire को मारा हो, वो भी यहाँ पर दो दो पड़े हैं, थोड़ी गड़बड़ हो रखी है। और ये सुनने के बाद क्लाउस बोलते हैं तुम में से किसी की भी हिम्मत नहीं है इस नए थ्रेट को देख के कि तुम सारे भूल गए कि हमारा घर है। और तभी हम देखते हैं कोई भी आगे नहीं आता और ये देखने के बाद क्लाउस को गुस्सा आता है और वहाँ से निकल जाता है। अब फिर हम देखते हैं कैमी एक तरह से सोफी का वेट कर रही थी उसके बार के अंदर और हम देखते हैं वहाँ पर आ जाते हैं एकदम Marcel और Marcel को देख के बोतल हाथ में लेती है और बोलती है पास मत आना मैं वर्वेन पे हूँ। और ये कहने के बाद Marcel बोलता है मुझे बता दिए क्लाउस ने तुम्हारे बारे में और मैं सोफी से मिलने आया हूँ, कोई विची थिंग पता करनी है। और तभी अंदर जाके बैठ जाता है और ये देखने के बाद बोलती है पक्का क्लाउस की कोई प्रॉब्लम होगी, ऊपर से तुम्हारे पास तो अब डवीना है, तुम और भी पावरफुल हो चुके हो। और ये कहने के बाद बोलता है डवीना जा चुकी है, मुझे इसके बारे में कुछ बात नहीं करनी है। और ये सुनने के बाद हम देखते हैं कैमी को बुरा लगता है और बोलती है उस क्लाउस की हिम्मत कैसे हुई, मैंने उसको साफ मना किया था कुछ नहीं करे डवीना को। और ये कहने को बोलता है क्लाउस ने कुछ नहीं किया है, एक तरह से कोई विच का रिचुअल था, वैसे वो इतनी सारी पावर के साथ मरी रही थी और उसकी गलती कुछ नहीं थी। और वो कहने के बाद इमोशनल हो जाता है और बोलता है मैं भी कुछ नहीं कर पाया, और बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाता है। और वहीं पर हम देखते हैं कैमी उसके पास आती है, बोलते हैं I am sorry मुझे इस बारे में नहीं पता था और कब गई ये डवीना। और बोलते हैं एक तरह से रिचुअल कर रहे थे हम बट रिचुअल सक्सेसफुल नहीं हो पाया जैसा होना था, उस वजह से डवीना की मौत हो गई है और ये कहने के बाद बहुत ज़्यादा इमोशनल था। तभी हम देखते हैं कैमी उसके साथ बैठ जाती है थोड़ी देर बाद और उससे बातें करने लगती है। वही हम देखते हैं कि इस मोमेंट पे Marcel वही सिंबल बनाने लग रहा है और तभी बोलती है कि मैं बस जानना चाहती हूँ कि क्लाउस का तेरे पास बार बार फ़ोन क्यों आ रहा है। और तभी Marcel बोलता है वो अपने लोगों पे एक तरह से नज़र रखने की पूरी कोशिश करता है, उसका ही नेचर है। और ये कहने के बाद कैमी बोलती है हाँ मुझे पता करना है उसके बारे में और उसने मेरे साथ जो जो किया है। और ये कहने के बाद Marcel बोलता है, साफ़ मना करता हूँ तुम्हें ये करने के लिए, तुम जानती नहीं हो क्लाउस को और मैं उसकी एक तरह से रखवाली नहीं करता हूँ फर्स्ट थिंग, बट थिंग उससे जो रिवेंज लेने जाता है ना उसके साथ कभी भी सही नहीं होता। और मैं तुम्हें एक स्टोरी बताता हूँ उसके बारे में। अब फिर Marcel बताने लगता है कि वो वर्ल्ड वॉर वन में लड़ने के बाद आ चुका था और वो सिर्फ़ वर्ल्ड वॉर में इसलिए गया था लड़ने के लिए क्योंकि वो टाउन से बाहर जाना चाहता था, अपनी ज़िंदगी जीना चाहता था। बट द थिंग इज उसको टाउन वापस उसको अट्रैक्ट करके वापस ले ही आया और उसका अट्रैक्शन का एक ही कारण नज़र आ रहा था, वो कोई और नहीं Rebekah थी। बट Rebekah उसको इग्नोर करने लग रही थी क्योंकि वो उसको एक तरह से मार के पचास साल के लिए बॉक्स में छोड़ के चला गया था। और तभी हम देखते हैं अब Marcel सीधे जाता है क्लाउस के पास, जो उससे बहुत ज़्यादा खुश दिखाई देता है उसको पाकर, क्योंकि वो उसे उस टाइम पे अपने बेटे जैसा मानता था। तभी हम देखते हैं उस टाइम पे Elijah भी वहाँ पर था जो खुश थे उसको वापस देखकर। और तभी हम देखते हैं क्लाउस डिस्कशन करता है कि मुझे एक तरह से किसी एक विच से बदला लेना है, अब्रोड से कोई विच आई है जो हमारे बनाए हुए टाउन पे एक तरह से कब्जा चाहती है और एक पार्ट चाहती है जो हमने बनाया है। मैंने तो साफ़ लड़ने के लिए कह दिया, पर तुम्हें पता है Elijah का स्वभाव एक तरह से निगोशिएट करने की कोशिश कर रहा है अभी भी, जो मेरे हिसाब से सही नहीं है। तुम बताओ तुम क्या कहोगे। और तभी Elijah बीच में कूदता है और बोलता है नहीं, एक तरह से हमको कम करनी चाहिए लड़ाइयाँ, वर्ल्ड में पहले लड़ाइयाँ हो रही हैं, न्यूज बहुत जल्दी फैलती है और हो रहा तो पूरे वर्ल्ड में वर्ल्ड वॉर वन का फैला ही हुआ है, इस वजह से हमें लड़ना नहीं चाहिए इस मोमेंट पर। और ये कहने के बाद Marcel पूछता है कौन है ऐसे विच जिसे तुम मारना चाहते हो। और ये कहने के बाद क्लाउस बोलता है उसका नाम है Papa Tunde, मैं उसको मारना चाहता हूँ और वो शायद इस पार्टी में ज्वाइन करेगा। फिर हम देखते हैं Papa Tunde वहाँ पर आ जाता है अपने लोगों के साथ और ये देखने के बाद एकदम हैरान हो जाता है Marcel की इसको मारने की तैयारी कर रहे हो और उसे अपनी पार्टी में बुला रहे हो। और तभी हम देखते हैं पार्टी में आता है, उसके साथ एंजॉय करता है और एक तरह से क्लाउस उससे बात करता है, बोलता है ये सब तो बाद में चलता रहेगा, पार्टी में एंजॉय करो, डील वील तो बाद में करते रहेंगे। और ये सब सुनने के बाद हम देखते हैं कि Marcel को उस टाइम पे कंफ्यूजन हो रही थी और ये सारी बातें बताने लग रहा था वो कैमी को और बताते बताते बोलता है कि हमेशा चाल रहती है, क्लाउस हमेशा प्लान करके चलता है, अपने दुश्मन को दोस्त बनाएगा, उसकी सारी कमजोरियाँ और सारी पावर को एक तरह से पता करने की कोशिश करेगा और जब ये सारी बातें पता कर लेगा तब उसको मार देगा। और ये इस तरह का ही मॉन्स्टर है। तभी कैमी बोलती है मुझे लगता है कि वो एक तरह से टू फेसेस सोशियोपैथ है जो एक तरह से एक प्योर इविल की फॉर्म है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं वो हंसता है और बोलता है कैमी हम सभी इविल हैं। और तभी हम देखते हैं कैमी बोलती है नहीं सब इविल नहीं है, डवीना इतनी पावरफुल थी बट वो इविल नहीं थी। और ये सुनने का हम देखते हैं वो चुप हो जाता है। फिर हम देखते हैं कैमी उसके लिए और ड्रिंक डालती है और बोलती है मुझे पूरी स्टोरी बताओ कि Papa Tunde और एक क्लाउस के बारे में आगे क्या हुआ।
और ये कहने के बाद बोलता है, Papa Tunde एक तरह से आया था विचेस को एम्पावरमेंट देने के लिए, बट थिंग वाज उसे पैसा और जगह चाहिए थी और कुछ भी नहीं, जो एक तरह से ओरिजिनल फैमिली माइकलसन फैमिली देने के लिए रेडी नहीं थी उसको। और तभी हम देखते हैं वो हर किसी के खिलाफ चला गया, उसने ह्यूमंस को मारा, वेयरवुल्फ्स को मारा और उन विचेस को मारा जो उसके साथ नहीं खड़ी हुई। तो वो सबके खिलाफ था, उसको सिर्फ पावर चाहिए थी और पैसा चाहिए था और कुछ भी नहीं। बट तुम्हें पता है क्लाउस ये सब देने वालों में से था नहीं। वो एक तरह से उसके पास जाता है, उसके दोनों राइट हैंड और लेफ्ट हैंड वाले बच्चों को मार डालता है जिसे वो पावर एब्जॉर्ब कर रहा था, उसकी आंखें फोड़ देता है और उसको जान से मार देता है और यहीं पर उसकी स्टोरी एंड कर देता है। जैसे उसकी पावर कट होती है और जैसे ही उसको मार देता है, कहानी खत्म कर देता है उसकी और पूरे Papa Tunde की किस्सा ही खत्म करता है। अब फिर हम देखते हैं Papa Tunde एक सांप को काट देते हैं बीच में से, उसका पूरा ब्लड एक तरह से Rebekah पे डालने लग रहे थे और वो रिचुअल कंप्लीट करते हैं। वहीं पर हम देखते हैं सबरीन आती है जिसके अंदर रियल में तो सेलेस्ट है और बोलती है कि तुम इतनी पावर कलेक्ट कर सकते हो कि तुम क्लाउस को सफर कराओ। और ये कहने के बाद बोलता है हाँ मैं इस पूरे ओरिजिनल को एक तरह से एब्जॉर्ब करूंगा और एक तरह से चैनल करते हुए क्लाउस को इतना तड़पाऊंगा कि वो मौत मांगेगा। और ये कहने के बाद वहां से चला जाता है। फिर हम देखते हैं बार बार Elijah अपनी बहन Rebekah को कॉल कर रहा था और उसका फोन नहीं मिल रहा था। और ये देखने में बोलता है कोई तो गड़बड़ है, Rebekah फोन क्यों नहीं उठा रही है। और तब बोलता है कुछ तो गड़बड़ है। और तभी वो टेरी को देखता है, टेरी के पास जाके बोलता है Rebekah तुमसे मिली थी ना, वो कहाँ पर है तुम्हें पता है। और तभी टेरी कुछ नहीं बोलता है और तभी वो समझ जाता है कुछ तो गड़बड़ है, उसकी गर्दन दबाता है दीवार में लगा के और बोलता है मेरी बहन कहाँ है बता दो। और तब बोलता है हाँ बताता हूँ बताता हूँ, प्लीज क्लाउस को मत बताना, मैं तुम्हारी बहन के साथ उसका काम कर रहा था जो उसने कहा था मुझे करने के लिए। और तभी वेयर हाउस के अंदर एक विच मैजिक चीज मिली जहां पर एक वॉरलॉक आ गया एक तरह से विच, जिसने एक तरह से Rebekah को पकड़ा, उसको डेसिकेट कर दिया। और मैं डर गया कि जो एक बंदा ओरिजिनल को डेसिकेट कर सकता मेरा क्या हाल करेगा, और मैं वहां से भाग गया। और ये सुनने के बाद अब Elijah को गुस्सा आता है और बोलता है तुम एक डरपोक की तरह वहां से भाग गए और मेरी बहन को छोड़ दिया वहीं पर। और ये कहने के बाद गुस्सा हो रहा था और उसको दूर फेंक के मारता है और बोलता है मुझे पता है वो वेयर हाउस में है और हमको वहां जाना होगा। और ये कहने के बाद हेली बोलती है मैं भी साथ चलूंगी। और तब बोलता है हेली नहीं, तुम एक तरह से कंपाउंड में रहो, यहाँ पर सेफ हो। पर तभी हेली नहीं मानती और बोलती है Rebekah ट्रबल में है और मैं जरूर हेल्प करूंगी। और तभी फिर Elijah बोलता है ओके तुम चल सकती हो बट मेरी आंखों से दूर मत जाना। और तभी हम देखते हैं वो दोनों वेयर हाउस की तरफ निकल लेते हैं। अब फिर हम क्लाउस को देखते हैं जो अकेला घूम रहा था और वो सीधा Marcel को फोन करता है और बोलता है तुम मेरे साथ चलो, हम कुछ मिशन पे चलते हैं। और ये कहने के बाद Marcel बोलते हैं तुम अपने काम खुद करो, मैं एक तरह से सोफी डेवरो के एक तरह से बार में बैठा हूं और मुझे कोई आने का शौक नहीं है। उसका फोन काट देता है। और तभी हम देखते हैं उसके साथ अभी कैमी थी और इसी फोन पे अब आता है क्लाउस को गुस्सा और वहां पर मार्क देख के एकदम सोचता है ये सब कर कौन रहा है। और वहीं पर सोफी आ जाती है जो बहुत ज्यादा ड्रंक थी और सोफी की गर्दन पकड़ता है और कहता है कौन कर रहा है विच वाली हरकत। और तभी सोफी बोलती है ये सब मैं नहीं कर रही हूँ, मुझे नहीं पता। और हम देखते हैं कि अब क्लाउस को डाउट होने लगा था कि ये पुराने वाले सिंबल कौन बना रहा है।
अब हम देखते हैं Marcel और कैमी साथ बैठे हुए थे और तभी कैमी बोलती है एक तरह से मॉन्स्टर वाली हरकत है और ये कोई एक तरह से तरीका होता है किसी को मारने का। और ये कहने के बाद Marcel बोलता है ये क्लाउस का तरीका है, वो ऐसे ही करता है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कैमी बोलते हैं कल को तुम्हारे साथ भी ऐसा कर सकता है, वरना तुम उसके जैसे बन सकते हो और जो भी वर्स्ट है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि Marcel कुछ नहीं बोलता और तभी हम देखते हैं कि Papa Tunde वहां पर आ जाते हैं और ये देखने के बाद Marcel पीछे हटने लगता है और कैमी को बोलते हैं तुम यहाँ से जाओ। और तभी हम देखते हैं कि Papa Tunde अंदर आ जाता है और आने के बाद बोलता है मुझे पता है कि मुझे तेरे फादर को टेक डाउन करना है बट पहले तुझे करूंगा। और तू एक तरह से एग्जाम्पल रहेगा उसके लिए कि उसने किससे पंगा लिया था पहले। और तभी हम देखते हैं कि इस मोमेंट पे Marcel उसकी गर्दन तोड़ता है बट वो फिर से सही हो जाता है। और हम देखते हैं कि वो बहुत ज्यादा पावरफुल था और Marcel को पकड़ता है और बोलता है मैं तीनों ओरिजिनल की पावर एब्जॉर्ब करने से पहले तुझे एक तरह से टेक डाउन करूंगा जिससे कि मैं एग्जाम्पल क्रिएट कर सकूं सारे ओरिजिनल्स के लिए। और तभी हम देखते हैं उसको एब्जॉर्ब करने लगता है उसकी पावर को। तभी हम देखते हैं कैमी यहाँ देखती है और एक बोतल उसके सर पे फोड़ती है। और ये देखने के बाद Papa Tunde को कोई फर्क भी नहीं पड़ता और कैमी की तरफ बढ़ता है, उसको उठा के पटक के मारता है दूर। और तभी हम देखते हैं कि उसके और Marcel के बीच में लड़ाई छिड़ जाती है। वहीं हम देखते हैं अब कैमी इस मोमेंट का फायदा उठाते हुए सीधा कॉल करती है क्लाउस को, जो भी था सोफी के साथ। और सोफी बोलती है बहुत डार्क मैजिक है और जिसने भी किया है बहुत खतरनाक है और sacrifice किया है तुम्हारे लोगों को और तुम्हें एक तरह से चौकन्ना रहना चाहिए और ये बहुत ही खतरनाक है। तभी हम देखते हैं वो कैमी का फोन उठाता है और बोलते है तुमने मेरे पास फोन क्यों किया। और कैमी बोलती है कि एक तरह से Marcel पे किसी विच ने अटैक कर दिया है जो बहुत ही ज्यादा पावरफुल है और प्लीज जल्दी यहाँ आ जाओ। और ये कहने का बोलता है तुम वहां से निकलो और मैं पहुंच रहा हूं। और तभी हम देखते हैं क्लाउस सीधा निकल लेता है सोफी के बार की तरफ। अब हम देखते हैं उसने Marcel को टेक डाउन कर चुका था और कह रहा था कि मैं तेरे बाप को एक तरह से तेरी बॉडी दिखाऊंगा और एक तरह से उसको बताऊंगा उसने किससे पंगा लिया है और एक तरह से ये रिवेंज रहेगा क्योंकि वो तेरी चिंता करता है सिर्फ। और तभी हम देखते हैं उस मोमेंट पर क्लाउस वहां की उसको पकड़ लेता है और वरना वो Marcel को मारने ही वाला था जान से। और तभी हम देखते हैं बोलता है मैंने तो तुम्हें मार दिया था, तू जिंदा कैसे हो गया। और ये कहने के बाद हम देखते हैं Papa Tunde उसको दूर फेंक के मारता है और बोलता है कि मैं पहले से ज्यादा स्ट्रांग हो चुका हूं और शायद तुमसे अब मुकाबला कर सकता हूं। उसी मोमेंट पे हम देखते हैं उन दोनों के बीच में लड़ाई छिड़ जाती है और हम देखते हैं कि वो क्लाउस के ऊपर भारी पड़ता है क्योंकि ओरिजिनल को एक तरह से चैनल कर रहा था वो थी Rebekah. अब वहीं पर हम देखते हैं कि हेली और Elijah पहुंच चुके थे उस वेयर हाउस के अंदर और देखते हैं बड़ा सा सर्कल। और तभी हम देखते हैं बचाने के लिए अंदर जाने की ट्राई करते हैं बट अंदर जा नहीं पा रहे थे। और ये देख के तो दोनों एकदम कंफ्यूज हो जाते हैं कि कैसे बाहर निकाल पाएंगे हम Rebekah को। और एक तरह से वो चैनल कर रहा है Rebekah को, इनको पता चल चुका था और Rebekah की मर नहीं सकती है तो जितना चाहे पावर उससे कंज्यूम कर सकते हो और उतना ज्यादा पावरफुल बन जाएगा Papa Tunde. और वहीं पर हम देखते हो अपना पूरा ट्राई करते हैं बट कुछ नहीं हो पाता। फिर सोफी को कॉल करते हैं हेल्प के लिए और सोफी बोलती है हाँ कर तो सकते हो बट अगर तुम एक तरह से पूरे सर्कल को तोड़ना चाहो तो कुछ ऐसी चीज जिस तरह की वोल्केनिक ऐश या फिर कोई सॉल्ट या फिर कोई पावरफुल मैजिक भी हो सकता है। और तभी Elijah बोलते हैं या शायद कोई विच। और ये कहने को बोलती है हाँ अगर तुम्हारे पास कोई विच है उसका ब्लड भी चलेगा।
और तभी हम देखते हैं फोन काटता है और सीधा देखते हैं हेली की तरफ, बट हेली तो एक वेयरवुल्फ है। और तभी बोलता है जो बच्चा है वो एक तरह से क्वार्टर विच है, क्योंकि हमारी फैमिली में सारी लड़कियां विचेस होती थी और इस वजह से इसके पास विच की पावर होगी। और ये कहने के बाद हम देखते हैं हेली बोलते हैं, चलो मैं किसी काम तो आई। और तभी हम देखते हैं कि अब Elijah उसका हाथ बाइट करता है और उसका ब्लड उस सर्कल पे डालने लगता है और जैसे वो डलने लगता है एक तरह से सर्कल का पूरा खुलने लगता है और वो अंदर एंटर कर सकते थे। उसी मोमेंट पे हम देखते हैं कि Papa Tunde बहुत ज्यादा हैवी पड़ने लग रहा है क्लाउस के ऊपर और लगभग उसे मारने की हालत में पहुंच चुका है और बिल्कुल खतरनाक रूप ले चुका है। उसी मोमेंट पे हम देखते हैं जैसे पूरा सर्कल खत्म होता है Elijah अंदर जाता है और जल्दी से अपनी बहन को उठा के वहां से ले जाता है। और जैसे वो लेके जाता है हम देखते हैं Papa Tunde का एक तरह से कनेक्शन टूट जाता है उन पावर से। और जैसे ये देखते हैं हम देखते हैं कि अब वो दूर होने लगता है और क्लाउस मौका देखते हैं उसके मुंह पे खींच के एक लकड़ी मारता है जिससे दूर जाके गिरता है। उसी मोमेंट पे हम देखते हैं कि वो Marcel को संभालने जाता है और Papa Tunde गायब हो जाता है, वहां से भाग जाता है। और ये देख के उसे बहुत गुस्सा आ रहा था। वहीं पर हम देखते हैं Marcel को जगाने की बार बार कोशिश कर रहा है। अब फिर हम देखते हैं Marcel को होश नहीं आ रहा था और ये देख के अब टेंशन हो चुका है क्लाउस को। और वहीं पर कैमी आ जाती है और कैमी को देख के बोलते हैं तुम यहाँ से जाओ बेटर है, और किसी अगर बंदे को ला सकते हो तो ले आओ क्योंकि इसको ब्लड की जरूरत है इस टाइम पे। और ये कहने के बाद बोलती है मैं ब्लड का एक तरह से सोर्स बन सकती हूँ और मुझे करने दो। और तभी वो कैमी से मना करता है और बोलता है प्लीज तुम इसमें मत पड़ो और मैं नहीं चाहता तुम इसमें पड़ो। और ये कहने के बाद कैमी बोलती है तुमसे पूछ कौन रहा है, मैं तुम्हारी एक तरह से नौकर नहीं हूँ। और वहीं पर अपना जाती है और एक तरह से उसको हक करने लगती है और अपने ब्लड पे फीड करने देती है Marcel को, जिसको देख के क्लाउस को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। और हम देखते हैं Marcel का ब्लड पी पी कर एक तरह से फिर से बेटर होता जा रहा है। तभी हम देखते हैं अगले सीन में टियारी अकेला जाने लग रहा था और उसको पकड़ लेती है Rebekah और बोलती है तुम कितने सेल्फिश हो, तुमने मुझे मरने के लिए छोड़ दिया था। और ये कहने पर टियारी बोलते हैं मैं क्या करूं, मेरी डील तुम्हारे भाई से बदला लेने की है, बाकी चीज में मैं कोई हेल्प नहीं कर सकता हूं। और ये कहने को बोलती है तुम कितने सेल्फिश हो। और ये कहने के बाद हम देखते हैं पीछे से आता है Elijah, उसकी गर्दन तोड़ के साइड फेंकता है और बोलते हैं Rebekah तुम हमारी फैमिली के खिलाफ एक तरह से षड्यंत्र रच रही थी और मैंने तुम्हें साफ साफ मना किया था करने के लिए। और तभी Rebekah बोलती तुम मुझसे क्यों कंप्लेन कर रहे हो, मैं वो कर रही थी जो मुझे पसंद है। तुम्हें पता है क्लाउस एक तरह से पावर में आता जा रहा है आता जा रहा है और एक टाइम पे वो शायद हम दोनों को बाहर निकाल दे इन सब चीजों से या हमारे खिलाफ खड़ा हो जाए, और तुम उसको कितना सपोर्ट करते हो। और तभी Elijah बोलता है मैं तुम्हें भी सपोर्ट करूंगा और मैं तुम्हारे या निकलाउस किसी के खिलाफ नहीं जाना चाहता हूं, दैट्स फॉर श्योर। और ये कहने के बाद Rebekah बोलती है अच्छा तुम हम दोनों खिलाफ नहीं जाओगे और क्या तुम हेली के लिए हम दोनों खिलाफ जा सकते हो? थिंग इज तुम हिपोक्रेट हो, तुम सिर्फ कुछ भी करते हो जो करते हो अपने मन मुताबिक करते हो, हमारे लिए नहीं सुनते हो। और अगर हम वो सेम चीज करें जो तुम कर रहे हो और तुम्हारे लिए गलत है, तुम हमारे साइड भी लेते हो और तुम्हें लव भी चाहिए, पर तुम चूज नहीं कर सकते लव और फैमिली के बीच में। और ये कहने पर गुस्सा होकर चली जाती है। वहीं पर हम देखते हैं Elijah को लगती है कि बात वो सच कह रही थी। अब फिर हम Rebekah को देखते हैं जो उस मार्क को देख के कुछ सोच रही थी और वहीं पर आ जाता है Marcel, और Marcel आने के बाद बोलता है कि इस साइन से पुरानी यादें ताजा हो गई हैं। और ये कहने को Rebekah बोलते हैं मुझे पुरानी चीजें याद भी नहीं करनी है और पुरानी बातों को दबा रहने तो, तो ज्यादा बेटर है। और फिर हम देखते हैं एक फ्लैशबैक का सीन जहां पर हम देखते हैं कि अब Rebekah बात करने लग रही थी Marcel से, जहां पर वो बताता है कि टुंडे को वही लेके आया टाउन के अंदर, वो एक तरह से क्लाउस से बदला चाहता है और जब तक क्लाउस उसके साथ बिजी रहेगा वो एक तरह से Rebekah के साथ टाइम स्पेंड कर पाएगा और उसको एक तरह से दूर रहने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और ये कहने को Rebekah बोलती है तुमने ये सब इसलिए किया कि तुम मेरे थोड़ा सा अफेक्शन पा सको, जैसा मैंने कहा था तुमसे कि तुम एक तरह से टाउन इन सबको डिस्ट्रॉय कर दो मेरे अफेक्शन के लिए। और बोलता हाँ मैंने पहले भी किया है, फिर से करूंगा जब तक तुम्हारा अफेक्शन मिलता रहेगा। और ये कहने के बाद बोलती है कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला, क्लाउस ने ऐसे टुंडे कितने मार चुके होंगे और कोई बड़ी बात नहीं है ये। थिंग is वो एक इंसान से डरता है दुनिया में, वो है माइकल जो हमारा फादर है। और ये कहने के बाद Marcel बोलता है वही ना तुम्हारा फादर जो vampire होते हुए vampires को हंट करता है। बोलती है हाँ, बट थिंग is उसको पता लगाना पड़ेगा और फिर तो क्लाउस से टाउन छोड़ के भाग जाएगा। और तभी हमें पता चलता है कि दोनों Rebekah और Marcel का ही प्लान था माइकल को टाउन में बुलाने का। और वहीं पर हम देखते हैं वो एक विच भी ढूंढ लेते हैं जो ये लोकेटर स्पेल करने के लिए रेडी थी। अब फिर हम अगले सीन में देखते हैं कि पूरे vampire कम्युनिटी को गैदर कर लिया था और वहां पर क्लाउस खड़ा हो जाता है ऊपर और कहता है कि हमारी कम्युनिटी अंडर अटैक आ चुकी है, बट थिंग is तुम में से कौन लोग हैं जो मिलकर लड़ना चाहते हैं वो यहाँ पर रुकेंगे, और जो लोग यहाँ से जाना चाहते हैं वो जा भी सकते हैं, और तुम्हें मेरे रूल्स मानने होंगे, तुम्हें प्रूव करना होगा कि तुम यहाँ रहने के लायक हो। तभी हम देखते हैं टियारी बोलते हैं कि हम तेरे रूल्स के अंदर रहे क्यों, और मैं पर्सनली नहीं रहना चाहता, और वो वहां से चला जाता है। बट हम देखते हैं डिएगो नहीं जाता और कुछ उस जैसे चार पांच vampire वहां से चले जाते हैं, बट बाकी vampire कम्युनिटी एक साथ जुड़ जाती है। अब फिर हम देखते हैं थोड़ी देर बाद Marcel बोलता है उससे पर्सनली मिलकर, कहते हैं मुझे लगा था सब लोग चले जाएंगे बट कुछ ही गए, बहुत अच्छी बात है। और ये कहने के बाद अब क्लाउस बोलता है हाँ मुझे एक तरह से डरपोक लोगों की जरूरत नहीं है मेरी टीम के अंदर। और वहीं पर बोलता है कि सोफी हमें हेल्प करेगी Papa Tunde से बदला लेने में, बट मैं जानना चाहता हूँ सोफी तुम बताओगी कि हमारी हेल्प कैसे करोगी तुम। और तभी सोफी बोलती पहली बात मैं तुम दोनों की हेल्प क्यों करूं, और ऊपर से Papa Tunde तो वापस इसलिए आया ना क्योंकि चार हार्वेस्ट लड़कियां मरी थी उनको वापस आना था, बट वो चार लड़कियां नहीं आई हैं। इतनी सारी पावर किसी गलत आदमी के हाथों लग चुकी है जिसकी वजह से उसने Papa Tunde को सौ साल बाद भी एक तरह से रिजरेक्ट कर दिया है। और ये कहने के बाद Marcel बोलता है इसका मतलब मैं वापस डवीना को एक तरह से रिजरेक्ट कर सकता हूँ। और ये कहने में क्लाउस बोलता है पहले कॉन्सेंट्रेट करे जो अभी प्रॉब्लम है, Papa Tunde हमसे एक तरह से बदला लेने की कोशिश करेगा, हमें उसे रोकना है। और ये कहने के बाद सोफी बोलती है हाँ तुम इस तरह रोक सकते हो ना कि तुम उसे sacrifice करने से रोको, अगर sacrifice नहीं होंगे उतना पावरफुल नहीं होगा। और ये कहने के बाद बोलते चल तो नाइट वॉकर्स को हम हटा देंगे, और ऊपर से उसको कहाँ से पावर मिल सकती है, हाँ शायद मुझे पता है वो कहाँ से sacrifice कर सकता है लोगों को, और शायद उसको उस प्लेस का पता चल चुका है। और ये कहने के बाद सीधा जाते हैं उस गार्डन के अंदर बेसमेंट में, जहां पर उन्होंने vampires को गाड़ा हुआ था आधा, और वहां पर जाने के बाद देखता है कि सारे vampires मरे हुए हैं, और वहां पर उसने अपना सिंबल भी बना रखा है, और जितने भी vampires उसको मिले उसने सबको sacrifice करके उन सबकी पावर एक तरह से एब्जॉर्ब कर ली। अब फिर हम लास्ट सीन में देखते हैं कि Papa Tunde उस हथियार को लेके खड़ा था और वहीं पर हम देखते सबरीन ए के ए सेलेस्ट आ जाती है और बोलती है, तुमने अपना काम कर दिया। और तभी Papa Tunde बोलते हैं हाँ मैंने कर दिया, मैंने उन सारे वैम्पायर्स को मार के उसकी पावर एब्जॉर्ब कर ली और इतना पावरफुल ये डिवाइस बनाया, एक तरह से हथियार बनाया है जो एक तरह से किसी को मौत से ज्यादा बदतर सजा दे सकता है। और ये कहने के बाद बोलते हैं शायद ओरिजिनल्स पे भी ये कर सके काम, और मेरे हिसाब से हंड्रेड परसेंट करेगा। और ये कहने के बाद हम देखते हैं सेलेस्ट बोलती है ओके अब तुम्हें पता है लास्ट sacrifice क्या देना है। और तभी हम देखते हैं Papa Tunde उसको ऊपर उठाता है और बोलता है फ्रेंच क्वार्टर की विचेस के नाम अपना खुद का गला कटवाता है सेलेस्ट के हाथों। और हम देखते हैं सेलेस्ट के पास वो हथियार आ चुका था और ये इसके साथ कुछ खतरनाक करने वाली है जो देखेंगे अगले एपिसोड में। तो प्लीज वीडियो जरूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, देखते रहे रहस्य के पार, and please like share subscribe, जिससे मैं अमेजिंग कंटेंट आपके लिए लाता रहूं। और मिलते हैं अगली वीडियो में। और अब देखते हैं कि सेलेस्ट कितनी पावरफुल है और शायद Elijah से बदला नहीं ले रही है क्या कि होली हेली के साथ जा चुका है या फिर कोई और गड़बड़ है, ये देखेंगे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए bye bye, sayonara, tata and take care.